हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आप सभी के पसंद यूट्यूब चैनल Rai Educational में। उनहत्तर हज़ार भर्ती, फोर्थ काउंसलिंग और नई शिक्षक भर्ती से संबंधित आप लोगों के तमाम प्रश्न आए हैं। उन सभी प्रश्नों के जवाब इस वीडियो में आपको मिलेंगे। सत्रह हज़ार पदों पर नई भर्ती और छः हज़ार पदों पर आरक्षित वर्ग जो उनहत्तर हज़ार भर्ती में शामिल हैं उनको मौका, उसकी एक फ्रेश लिस्ट अगर अलग से जारी की जाएगी और विज्ञान संस्थान जो प्रयागराज में है उसके ज़रिए, और उसी के तहत फिर आपकी जनवरी माह के स्टार्टिंग वीक में पाँच जनवरी तक काउंसलिंग का अरेंजमेंट हो जाएगा और छः तारीख को नियुक्ति पत्र दे दी जाएगी उन सभी आरक्षित वर्ग के भर्तियों को जो उनहत्तर हज़ार भर्ती में सम्मिलित हुए थे। अब क्या-क्या संभावनाएँ हैं और चुनाव से पहले नई शिक्षक भर्ती संपन्न हो पाएगी अथवा नहीं, इस पर बात करेंगे। देखिए, पहले आज न्यूज़पेपर में क्या-क्या चीज़ें उस पर देख लेते हैं एक नज़र, फिर आपके सभी प्रश्नों के जवाब देते हैं। तो सबसे पहला है कि प्राथमिक स्कूलों में तेईस हज़ार अध्यापकों की होगी भर्ती, आरक्षित वर्ग के छः हज़ार भर्तियों की नियुक्ति अगले माह, सत्रह हज़ार पदों के लिए जारी होगा नया विज्ञापन। उनहत्तर हज़ार भर्ती में गड़बड़ी के शिकार हुए भर्तियों को मिला न्याय, पुरानी भर्ती के ही पदों पर होगी आरक्षितों की नियुक्ति। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात कि बेसिक शिक्षा परिषद के प्राथमिक विद्यालयों में तेईस हज़ार सहायक अध्यापकों की भर्ती होने जा रही है। बेसिक शिक्षा विभाग सत्रह हज़ार पदों के लिए नया विज्ञापन जारी करेगा, जिसमें सभी अभ्यर्थी आवेदन कर सकेंगे। बेसिक शिक्षा मंत्री डॉक्टर सतीश द्विवेदी ने स्वीकारा कि उनहत्तर शिक्षक भर्ती में गड़बड़ी हुई थी। लगभग छह हज़ार पदों पर आरक्षित वर्ग के उन अभ्यर्थियों को अगले माह नियुक्ति मिलेगी जो आरक्षण में विसंगति होने पर भर्ती की चयन सूची से बाहर हो गए थे। <clears throat> अब देखने वाली बात यह है कि परिषदीय विद्यालय में कार्यरत एक लाख सैंतीस हज़ार शिक्षा मित्रों का सहायक अध्यापक पद पर समायोजन सुप्रीम कोर्ट ने रद्द कर दिया था। शीर्ष कोर्ट ने 25 जुलाई 2017 का आदेश दिया था कि सरकार इन पदों पर नियमित शिक्षकों की नियुक्ति करे। सरकार ने अड़सठ पाँच सौ और उनहत्तर हज़ार दो सहायक अध्यापक भर्ती की लिखित परीक्षा कराकर चयनितों को नियुक्ति दी, लेकिन शिक्षा मित्रों के सारे पद नहीं भरे जा सके। मंत्री डॉक्टर द्विवेदी ने बताया कि दोनों भर्तियों के बाद रिक्त सत्रह हजार पदों पर तीसरी नई शिक्षक भर्ती कराने का निर्णय लिया गया है। उसमें सभी अभ्यर्थी आवेदन दावेदार बन सकेंगे। भर्ती का नया विज्ञापन जल्द निकाला जाएगा। अब आप लोगों के समक्ष आपके प्रश्नों का जवाब भी देता चलूँ यहाँ से। अब आप ये सोच रहे होंगे कि नई शिक्षक भर्ती कब आएगी, क्योंकि आचार संहिता जनवरी में ही लागू हो जाएगी। तो आपके लिए ये बता दूँ कि आचार संहिता से पहले नोटिफिकेशन आएगा। नोटिफिकेशन कह सकता हूँ या प्रेस रिलीज़ आप कह लीजिए, प्रेस रिलीज़ आएगा विभाग की तरफ से, जिसमें स्पष्ट तरीके से मेंशन ये होगा कि तेईस जनवरी ध्यान से सुन लीजिए, उसके पीछे का लॉजिक क्या है, उसके पीछे का रीज़न क्या है, वो भी बताऊँगा मैं आपको कि 23 जनवरी 2022 को जो यूपी टेट की परीक्षा में सम्मिलित होंगे अभ्यर्थी, उसमें जो यूपी टेट पास करेंगे उनको भी आवेदन का मौका दिया जाएगा। इस बात को आप समझ रहे हैं? पुनः बता दूँ, 23 जनवरी 2022 को जो आपकी यूपी टेट की परीक्षा ऑर्गेनाइज की जाएगी, उस परीक्षा को जितने भी कैंडिडेट क्वालिफाई करेंगे वो सभी पात्र होंगे, योग्य होंगे, अर्ह होंगे नई शिक्षक भर्ती में आवेदन करने के लिए, रजिस्ट्रेशन करने के लिए। <clears throat> अब क्या अगला प्रश्न यही उठता है कि क्या फॉर्म फिलअप कराया जाएगा सभी से? बिल्कुल मैं यही कह रहा हूँ। देखिए इसके पीछे रीज़न क्या है कि जो यूपी टेट क्वालिफाई करेंगे, सरकार मैक्सिमम लोगों को एनरोल करना चाहती है, क्योंकि मैक्सिमम कैंडिडेट जो है ना वो बार बार चिल्ला रहे हैं कि नियुक्ति नहीं मिल रही है, रोजगार नहीं मिल रहा है। तो देखिए कोई भी सरकार हो वो वोट बैंक अपना बनाने की कोशिश करेगी, न कि सामने चुनाव एक माह बाद चुनाव है तो वहाँ पर अपने वोट बैंक को ख़राब करेगी। सीधी बात यही है। तो मैक्सिमम कैंडिडेट कैसे एनरोल्ड होंगे, सबको यहाँ पे मौका मिलेगा। 2018 बैच, 2019 बैच, बीटीसी बीएड जो भी है, सबको यहाँ पर पहले यूपी टेट में मौका देगी। तो मैक्सिमम लोग यहाँ पर अप्लाई करेंगे। तो यहाँ से देखिए एक तीर से दो निशाने वाले काम है कि मैक्सिमम कैंडिडेट भर्ती परीक्षा की प्रिपरेशन में लग जाएँगे, यूपी टेट में बैठेंगे, और मैक्सिमम कैंडिडेट जितने बैठेंगे वो सभी फॉर्म फिलअप करेंगे। फॉर्म फिलअप करने में पैसे जाते हैं तो राजस्व का इकट्ठा स्वरूप सरकार के पास आएगा, जिसको वो चुनाव में अपना अपने हिसाब से खर्च कर सकती है। तो ये सरकार की अपनी एक प्रकार की रणनीति है। तो लॉजिक आपको समझ में आया ना कि मैक्सिमम लोग इसमें एनरोल्ड होंगे, लेकिन आचार संहिता जो लगेगी उसके पूर्व ही प्रेस रिलीज आएगा, जिसमें स्पष्ट तरीके से मेंशन होगा कि जितने भी कैंडिडेट तेईस जनवरी की यूपी टेट परीक्षा को क्वालिफाई करते हैं वो सभी पात्र होंगे नई शिक्षक भर्ती में आवेदन करने के लिए। लेकिन ये बात तय है कि लिखित परीक्षा जो है वो नए सरकार के गठन के बाद ही संभव हो पाएगा। ठीक है, इसमें है कि डॉक्टर द्विवेदी ने बताया कि उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती के चयन में गड़बड़ी हुई थी, जिसमें आरक्षित वर्ग के करीब छः हज़ार अभ्यर्थी चयन सूची से बाहर हो गए थे। विसंगति को दूर करने का आदेश जारी कर दिया गया है और संबंधित प्रक्रिया शुक्रवार से शुरू हो गई है। अगले माह छः जनवरी को इन अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र दिया जाएगा। तीस दिसंबर को एनआईसी नए चयनित आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों की सूची जारी करेगा, तब वास्तविक संख्या स्पष्ट होगी। ज्ञात हो कि शीर्ष कोर्ट आदेश दे चुका है कि शिक्षा मित्रों को भर्ती में शामिल करने का एक अवसर और दिया जाए। ऐसे में तीसरी शिक्षक भर्ती में भी शिक्षा मित्रों को भारांक व आयु सीमा में छूट मिलना तय है। ये भी संयोग है कि शिक्षा मित्रों का समायोजन रद्द होने पर सरकार ने दो भर्तियाँ कराई। पहली भर्ती में कापी बदलने में मूल्यांकन में गड़बड़ी हुई थी, दूसरी भर्ती में आरक्षण देने में गड़बड़ी सामने आई थी, जिसमें छः हज़ार चयनित होंगे। अब देखने वाली बात है कि ये तीसरी भर्ती रहेगी और इसमें मुझे जो लगता है कि मैक्सिमम यहाँ पर आप सभी की मेरिट होनी चाहिए, क्योंकि पद अगर यहाँ पर कम रहेंगे तो ज़ाहिर सी बात है मेरिट हाई पर ही चयन होना लाजमी है। अब अगला ये प्रश्न उठता है कि क्या जो चयनित हो चुके हैं उनके ऊपर भी प्रश्न चिन्ह उठेगा? तो यहाँ पर चयनित जो हुए हैं ये सरकार और विभाग की सबसे बड़ी खामियाँ हैं, जिसको उजागर करने की कोशिश नहीं की जाएगी और उसी को विसंगति को दूर करते हुए नए आरक्षित वर्ग के अभ्यर्थियों को मौका दे दिया जाएगा जो उनहत्तर हज़ार भर्ती में शामिल हैं, जिनको प्रताड़ना सहनी पड़ी है। और यहाँ पर आप देखेंगे स्पष्ट है कि चयनित हो चुके नहीं होंगे बाहर। बेसिक शिक्षा मंत्री ने बताया कि उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती की विसंगति दूर करने में चयनित हो चुके किसी अभ्यर्थी को बाहर नहीं किया जाएगा, बल्कि शिक्षा मित्रों के रिक्त पदों के सापेक्ष नए अभ्यर्थियों को चयनित किया जाएगा। अड़सठ पाँच सौ शिक्षक भर्ती में चयन के बाद तेईस हज़ार सीटें खाली थी, उनमें से छः हज़ार पद आरक्षित वर्ग को और सत्रह हज़ार पदों पर चयन के लिए नया विज्ञापन निकाला जाना है। चयन सूची बनाने वाली वालों पर कड़ी कार्रवाई भी की जाएगी। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात यह, विसंगति को दूर करने के लिए समय सारणी ये है, जो चयन सूची वो अट्ठाईस दिसंबर को रिलीज़ होगी और इसका परीक्षण उनतीस दिसंबर को एनआईसी को दे दिया जाएगा सूची, और उसका फिर वेबसाइट जो है वो तीस दिसंबर को उसको प्रकाशित कर देगी सभी को, और फिर तीन से पाँच में आपके काउंसलिंग अरेंज करा दी जाएगी और छः जनवरी को आपको नियुक्ति पत्र दे दिया जाएगा। तो कहने के एक बेहतर विकल्प निकला है सरकार की तरफ से। अब देखने वाली बात यह है कि क्या ये सत्रह हज़ार पद बढ़ेंगे, क्योंकि सरकार ने उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के दौरान सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा जो उनके आ, सरकारी वकीलों की तरफ से दिया गया था, जिसमें इक्यावन हज़ार एक सौ बारह पदों की बात की गई थी नई शिक्षक भर्ती, तो अब ये सत्रह हज़ार पद इसमें सम्मिलित हैं इस इक्यावन हज़ार एक सौ बारह में, या छः हज़ार जो पद आरक्षित वर्ग को देते हुए पैंतालीस हज़ार के आसपास पदों पर भर्ती का विज्ञापन संशोधित रूप में दिखाया जा सकता है, ये आने वाला वक्त बताएगा। तो आप सभी अपनी प्रिपरेशन बहुत बड़े स्तर पर रखिएगा, क्योंकि अभी जो चयन का आधार रहा है वो पद ज़्यादा रहे हैं। इस बात को बहुत अच्छे से समझ लीजिए कि पदों की संख्या लगभग उनहत्तर हज़ार रही है, उसके सापेक्ष मेरिट आपने देखी कितनी हाई रही है। अगर मैं यहाँ पर you are category की बात करूँ तो लगभग सिक्सटी सेवन के ऊपर रही है, ओबीसी कैटेगरी की बात करूँ तो सिक्सटी सिक्स के ऊपर रही है, एससी और ओबीसी की बात करें तो सबके में माफ़ करिएगा, एससी और एसटी की बात करें तो सब में यही आपको देखने को मिला है साठ के ऊपर। तो नंबर ऑफ़ सीट जब उनहत्तर हज़ार थी तब यहाँ पर इतनी हाई मेरिट थी। तो जब सीटों की संख्या कम हो जाएगी तो आप मेरिट, ऑब्वियस सी बात है कि मुझे लगता है कि चौहत्तर पचहत्तर के भी ऊपर जो रहेंगे, अगर यहाँ पर सत्रह हज़ार सीटों की पर ही भर्ती हुई तो कहीं ना कहीं पचहत्तर छिहत्तर के ऊपर मेरिट हाई रहेगी। एक अनुमानतः मेरी बात है। बाकी अगर सीटों की संख्या बढ़ेगी तो <clears throat> ऑब्वियस सी बात है कि उसी हिसाब से तुलनात्मक मेरिट भी डाउन हो सकती है। तो ये एक विश्लेषित आंकड़ा आप लोगों के समक्ष मैंने कोशिश की है सही तरीके से रखने की। बाकी आपके कोई भी प्रश्न हो आप ज़रूर कमेंट करिएगा। अब लगातार आपको अपडेट Rai Educational चैनल से मिलती रहेगी। चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा मित्र एकजुट होकर शिक्षक भर्ती की प्रिपरेशन कर सकें। बाकी के लेटेस्ट अपडेट के लिए बने रहिए। Best of luck, thank you so much.